नमस्कार, recipe mantra में आप सबका स्वागत है।
अभी के समय में अगर आप बाहर का खाना मिस करते हैं और आपको होटल वाला टेस्ट चाहिए तो Paneer की इस सब्जी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसका जो स्वाद है बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा है और इस सब्जी को बनाने के बाद आप कभी भी मार्केट से ख़रीद के नहीं खाएंगे, मार्केट से अच्छी सब्जी आप घर में बना के तैयार कर पाएंगे।
आज की इस रेसिपी को बनाते समय अगर आपको कोई भी समस्या है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाए, तेल को आप पैन में चारों तरफ अच्छे से फैला लें। अब यहाँ पे आपको डालना है एक तेजपत्ता तोड़ के, साथ ही साथ यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच साबुत जीरा, थोड़ा सा दालचीनी, एक छोटी इलायची। और इलायची को आप डालने से पहले तोड़ के डालें, क्योंकि अगर इलायची को तोड़ के ना डाला जाए तो तेल में इलायची फट जाती है। चार लौंग, दो कटी हुई हरी मिर्ची, इन सभी को हल्का सा भून लें। जीरा यहाँ पे अच्छे से चटक गया है तो अब आपको यहाँ पे डालना है एक बड़े आकार का बारीक कटा हुआ प्याज। मिला लेते हैं तेल के साथ प्याज को और प्याज को आप तब तक भुने जब तक कि प्याज आपकी हल्की सी सुनहरी ना हो जाए। जैसे ही प्याज के ऊपर हल्का सा सुनहरा लेयर आना शुरू हो जाए, आपको इसमें डालना है एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक और लहसुन। चाहे तो आप यहाँ पे अदरक और लहसुन को बारीक पीस के डाल सकते हैं या दरदरा कूट के भी डाल सकते हैं। अदरक लहसुन को प्याज के साथ हम एक मिनट भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन के जो कच्चेपन का टेस्ट होता है वो निकल जाए। तो यहाँ पे अदरक लहसुन प्याज के साथ हल्का सा भुन गया है। तो अब हमें क्या करना है कि गैस का आंच बिल्कुल धीमा कर देना है, क्योंकि हमें यहाँ पे कुछ सूखे मसाले डालने हैं। तो मसाले हमारे ना जलें इसलिए गैस का आंच आप बिल्कुल धीमा कर दें। और एक चौथाई चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल दें, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच आपको यहाँ पे डालना है deggi mirch का पाउडर। ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है और सब्जी का जो कलर है वो बहुत अच्छा आता है इससे। तो सभी सूखे मसालों को हम मिला लेंगे। और अब आपको यहाँ पे डालना है चार मीडियम साइज के टमाटर। और टमाटर को मैंने मिक्सी में पीस के डाला है, इससे ग्रेवी अच्छी बनती है हमारी सब्जी में। सब्जी में स्वाद के अनुसार नमक भी हम यहीं पे डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल सकते हैं। मिला लेते हैं इसे। अब आप इसे ढक दें और ढक के इसे पाँच से सात मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें। गैस का आंच मीडियम से लो के बीच में रखें ताकि मसाले आपके जले ना। बीच-बीच में एक आध बार आप मसाले को खोल के चलाते ज़रूर रहें, नहीं तो मसाला बर्तन के तले से जल सकता है। तो अभी मसाला हमारा अच्छे से नहीं भुना है क्योंकि इसके ऊपर तेल अलग नहीं हो रहा है।
तो इसे दोबारा से ढक दें। यहाँ पे मैंने डेढ़ सौ ग्राम Paneer लिया है। Paneer को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। Paneer का जो शेप है वो आप अपने हिसाब से काट सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। चाहें तो आप इसे लंबे आकार में काट सकते हैं, ट्रायंगल शेप में काट सकते हैं। साथ ही साथ आपको चाहिए होगा 100 ग्राम Paneer और। तो यहाँ पे मैंने पूरा 250 ग्राम Paneer लिया है। 150 ग्राम Paneer मैंने सब्जी में डालने के लिए लिया है और ये जो 100 ग्राम Paneer है इसका हम बनाएंगे ग्रेवी। आपको क्या करना है कि मिक्सी के जार में इस Paneer को डाल के पीस लें। तो ये मैंने Paneer को पीस लिया है और जब आप Paneer को पीस लेंगे तो ये देखिए ये फाइन हो जाएगा बिल्कुल। तो उसके बाद आपको इसमें डालना है आधा कप पानी और पानी डाल के इसे आप दोबारा से पीसें। जब आप इसे दोबारा से पानी डाल के पीस लेंगे तो ये देखिए ये एक घोल की तरह बन जाएगा। ये देखिए जैसे काजू का पेस्ट हम इस्तेमाल करते हैं पनीर की सब्जी में, या फिर पनीर की सब्जी में हम दही डालते हैं ग्रेवी के लिए। तो आज की सब्जी में हम Paneer की ग्रेवी बनाएंगे जो बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाएगी और इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। सात मिनट हो गए हैं मसाले को भुनते हुए, तो चलते हैं इसे चेक करने के लिए। ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। अब इसकी पहचान ये है कि इसके किनारे पे आप देख सकते हैं कि तेल अलग होने लगा है। जब आप मसाले को चलाएंगे तो जो मसाला है वो बर्तन के तले से बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। तो इसका मतलब है कि मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। जब भी हम कोई सब्जी बनाते हैं तो मसाले को अच्छे से भुनना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर मसाला अच्छे से नहीं भुनेगा तो सब्जी का जो टेस्ट है वो सही नहीं आएगा। अब हम इसमें Paneer की ग्रेवी डाल देंगे जो हमने मिक्सी में पीस के रखा था। जार में थोड़ा सा पानी डाल के जो बचा हुआ ग्रेवी है उसे भी निकाल लेंगे। इसे हम मीडियम आंच पे लगातार चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक कि दोबारा से इसमें से तेल अलग ना होने लगे। तो मिला लेते हैं इसे मसाले के साथ अच्छे से और ये बहुत ही आसानी से सब्जी बन के तैयार हो जाती है। इस सब्जी को आप चाहें तो रोटी से, पराठे से, पूड़ी से, नान से या चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो दोबारा से मसाले के ऊपर तेल अलग होने लगा है। तो अब आपको यहाँ पे डालना है एक चम्मच कसूरी मेथी। जी हाँ, कसूरी मेथी को हाथ पे जब आप रगड़ते हुए डालेंगे तो उसका जो टेस्ट है, फ्लेवर है, वो हमारी सब्जी में बहुत अच्छे से आ जाता है। आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ garam masala पाउडर, जो हमारी सब्जी का स्वाद काफ़ी बढ़ा देता है। एक मिनट इसे हम मसाले के साथ और भून लेंगे। तो एक मिनट मैंने इसे और भून लिया है। तो अब आपको इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालना है। तो यहाँ पे मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ। ग्रेवी आप अपने हिसाब से गाढ़ा या पतला जैसा खाना पसंद करते हैं वैसा रख सकते हैं। और अगर आप सब्जी में प्याज और लहसुन नहीं खाते हैं तो बिना प्याज लहसुन के भी आप इस सब्जी को बना सकते हैं। बस प्याज लहसुन आप ना डालें और बाकी पूरा सेम इसी विधि से सब्जी को बना लें। अब हम इसमें Paneer डाल देंगे।
ग्रेवी के साथ Paneer को मिक्स कर लें, ढक दें और ढक के इसे पाँच मिनट तक धीमी आंच पे पकने दें। पाँच मिनट हो गए हैं और ये देखिए हमारी पनीर की सब्जी बन के तैयार है और सब्जी के ऊपर बहुत अच्छा कलर आ गया है और ये देखने में भी बहुत अच्छा दिख रहा है। अब हम इसके ऊपर लास्ट में डाल देते हैं थोड़ी सी ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते। हल्के हाथ से इसे मिला लेंगे क्योंकि Paneer बहुत सॉफ्ट होता है, तो अगर आप इसे बहुत ज़्यादा चलाएंगे ना तो Paneer टूट सकता है, तो आप इसे हल्के हाथ से मिला लें। अब मैं लास्ट में इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए डाल रही हूँ थोड़ा सा बटर। जी हाँ, बटर से जो हमारी सब्जी का स्वाद है वो सौ गुना बढ़ जाता है। आप इस तरीके से ट्राई करके देखिएगा। अब हम गैस बंद कर देंगे और चलते हैं इस सब्जी को सर्व करने के लिए। बट अगर आज की इस रेसिपी को बनाते समय आपको कोई भी समस्या आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी, क्योंकि आपका जो एक कमेंट होता है वो मेरे उत्साह को और भी ज़्यादा बढ़ाता है, जिसकी वजह से मैं और भी नई रेसिपीज़ लाती हूँ और आप सबके साथ शेयर करती हूँ। तो ये हमारे Paneer की बहुत ही टेस्टी सब्जी बनके तैयार है गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। आप भी बनाएं, खाएं, सभी को खिलाएं। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।